नमस्कार दोस्तों दीमियाद चैनल पर आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आये हैं मटन रोगन जोश ये एक बहुती लजीच और स्वादिश्ट डिश है इसे बनाने के लिए जिस सामगरी की जरूरत है उसमें सबसे पहले एक बड़ा चमबस दिशी ची चार प् और दस से बारा काली मिर्च एक बड़ा टूपड़ा अधरक 15-16 लाला सुनकी कली दो मेडियम साइच की हरी मिर्च इनका हम पेस्ट मनाएंगे तीन चमबच धनिया पाउडर तीन चमबच लाल मिर्च पाउडर एक चमबच गरम मसाला पाउडर तीन चोथाई चमबच फल्दी एक चमबच जीरा और एक बड़ी इलाइची बड़ी इलाइची को छील कर इसके दाने निकाल कर धनिये एसोरी जीरे के साथ मिक्स करकर हम तो गून लेंगे और उसके बाद इसका पाउडर मना लेंगे नमक स्वादनुसार दो मेडियम साइज के टमाटर और गार्णिश के लिए भराधनिया कि इन सभी मसालों के इसाफ से हमने 750 ग्राम मतन लिया है इसे अच्छे से दो के साफ कर लिया कि सबसे पहले हम गी को गरम करेंगे करेंगे कि अच्छे अच्छे गरम हो चुका है अब इस में हम अपने इखड़े मसाले डालेंगे साथ ही वो प्याज जो हमने चौप पर लिये प्याज को हम सब तक भूनेंगे जब तक यह सुन्हें रिविया होगी हमारे प्याज बिल्कुल सुन्हें रही हो चुके हैं आज का यह इतना सुने रही होना बहुत जरूरी है तो कि तभी ग्रेवी में वह बात आएगी जो हमें चीज़िए उसके बाद हम इसमें यह अधर को सुन और आरी में इसका पेस्ट केंड़ करतेंगे साथ ही इसमें थोड़ा सा पानी एड़ कर देंगे जिससे की लसुन जले ना इसे लगाता रिहलाना जरूरी है जिससे की यह लगे ना कि यह देखे हमारा पेस्ट तिक चुका है और ही उपर आ गया है अब हम इसमें मटा नेड़ करेंगे एनल कर्णुका है कि अब हुआ है कि कि अब आप सब्सक्राइब और इसमें मटाल और इसमें कि अच्छप इसमें दॉस्ट इंदाना लाएगे कि थोड़ी दिर में यह मटत पानी शोड़ देगा तब तक हम इसे चलाते रहेंगे ताकि यह लगे ना कि यह देखिए इसको इलाते रहेंगे ताकि यह लगे ना पानी है वो निकलता भी रहेगा साथ इसाथ जलता रहेगा जब लगे कि हमारा घी उपर आ गया है अब पानी नहीं है तो इसमें हम बसाल एड़ करेंगे इसमें थोड़ा सा साथ में पानी एड़ कर देंगे इससे की मसाले जलेना और उनको सिखने के लिए ठीक रहें अच्छे से इलादेंगे अच्छे से इलादेंगे कि आपको लगे पानी कम है तो थोड़ा सा और एड़ कर सकते हैं अच्छे से अच्छे से सिखाई हो अच्छे इसके लिए इसमें पानी एड़ करना बहुत ज़रूरी है कि अच्छे से इलाते रहेंगे ताकि यह नीचे लगे नहां और जब तक इसका घीव पढ़ना आ जाए तब तक हमें से इलाते रहेंगे और पकाते रहें यह देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है पर यह अभी पका नहीं है खाने के लिए तैयार नहीं है कि यह देखिए अब इसमें घी उपर आ चुका है इसमें अब हम वो टमाटर जो उपने चौप कर लिया है एड करेंगे अब हम इसे तब तक हिलाते रहेंगे जब तक कि यह तबाटर अच्छे से मैशना हो जाए यह देखिए कमाटर अच्छे से मैश हो चुके हैं अब हम इसमें जो रोगन जोस की जान है वो चीज मिलाएंगे वो एक बड़ी लाइची और जीरा जो हमने तवी पर सेक लिया है उसका पाउडर बना लिया है अब हम इसमें यह एड करेंगे और इसको अच्छे से लादेंगे रोगन जोस के फ्लेवर के लिए बड़ी लाइची के दाने और जीरा दोनों सेक कर पीस का पाउडर बना कर इसमें एड करेंगे इसी से इसका फ्लेवर बनेगा अब यह देखिए अब यह हमारा मतन उस स्टेज में आ चुका है यहां से हमारे सामने दो आप्शन है पहला यह अगर हम इसे ओपन बनाना है तो हम इसमें दाना करेंगे दबल पानी एड करेंगे और अगर हमें इससे जल्दी बनाना है तो यहां हम इसमें जितना हमको ग्रेवी चाहिए उतना पानी एड करके इसको पुकर में डालकर विशल लगा लेंगे विशल हमें उतनी लगानी है जितनी नॉर्मल हम लगाते है उससे बस एक कम लगानी है यह देखिए मैंने इसमें जितना ग्रेवी की जरुत है उतना पानी इसमें एड कर लिया है और इसको अच्छे से हिला लिया है अगर आपको इसे ऑपन बनाना है तो आप इसमें डबल पानी एड़ कीजिए और इसको बिल्कुल लो फेम पे पकने दी यह देखिए मैंने इसे कुपकर में एड़ करके और इसमें सीटी लगा ली है और अब यह पूरी तरह से तयार है अब हम इसमें जरम मसाला एड़ करेंगी और थोड़ा सा अराधन लिए लीजे हमारा ये बटन रोगन जोस रुमाली रोटी के साथ खाने के लिए पूरी तरह से तयार है रुमाली रोटी के रसाथ मतन ब्रोगन जोस का आनंद लीजे है रुमाली निए लीजे हमारा ये लीजेалось से तयार है झाल झाल